आज मैं आप सबों के लिए लेकर आई हूं बहुत ही टेस्टी यम्मी ब्रेकफास्ट या इवनिंग स्नैक्स भी आप बोल सकते हो हलो माई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सभी अच्छे होंगे तो हम लोग में आशकल बहुत हेल्दी ओप्सन चुंते हैं खाने में और उपमा पुहा रोज रोज खाकर बोर भी हो जाते हैं तो चलिए आज मैं बना रही हूं पर्मसली यानि यानि की सेवय इसे बनाने के लिए यहां मैंने लिआ है राई के दाने सैसमे सीड यृनि की तील वाइट वाले थोड़े से चुटकी वächst उरद के दाल करी लीवच चना डाल बादाम और हरी याल लाल मेरच है यहां मैने टोमाइटो अन्यान काठ करके ले लिया है थोड़े से बीन्स आप ले सकते हो यहां मैंने पैन में टेल डाले हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डूं डाल सकते हो अगर आप तेल पसंद नहीं करते हो तो आप रिफाईन डाल सकते हो घी ले सकते हो one tablespoon ॉ डालो तेल गरम हो गया है अब करी लीफ ने डाले मस्टर्ड च्री और वाइट व जब यह हलके गोल्डेन हो जाए तो इन्हें किनारे करके मैं डाल रही हूं अनियन, टोमैटो और बीम सिमला मिल्च यह मैं पहले भी बून सकती थी पर उससे होता क्या कि यह बहुत जादे प्रंची हो जाते जबकि मुझे चाहिए कि यह थोड़े से थोड़ा सा कचापन रहे थोड़े से सॉफ्ट हो क्रिस्पी ना हो दैट्स वाई मैंने इसे बाद में डाला है और इसे दीमे आज पर भूनती रहूंगी ताकि यह थोड़े से सॉफ्ट हो जाए थोड़े मतलब ट्रांस्परेंट से जाए लिए तो आप देख रहे हो दीमी आज पर मैं इसे भून रही हूं यहां पर मैं इसमें थोड़े से नमक करूंगी आप बनाते हो नहीं बनाते हो अगर बनाते हो तो कैसे बनाते हो प्लीज कमेंट किया करो दोस्तों अगर आप मेरी रेसिपी को ट्राइ करते हो तो प्लींज मुझे टैक करो कमेंट करो मेरी इंस्टा एडी है आप इस पे भी मुझे डीम कर सकते हो अगर आप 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 कुछ देखना चाहते हो तो भी डीम करना तो यहां मैंने वन ग्लास ऑफ वाटर डाल दिया है यानिकी पा यह स्वाद को बहुत ज्यादा इन्हेंस कर देता है टेस्ट बड्स को हमारे थोड़े खटे चटपटे की आदत होती है लेमन सेहतमंद भी होता है और सौधिष्ट भी तो बस मैंने उस तवासा लेमन का जूस डाल दिया है और इसे अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे यह देखो उबाल आना चालू हो गया है वाटर में अब इसमें हम एड करेंगे अपनी वंसली यानि की सेवईयां जी जो नॉर्मल सेवईयां मार्केट में मिलती है बुनी हुई वही तो यहां मैं धीरे-धीरे करके इसे डालती जाओंगी यह देखिए बहुत इजी है पसंद आयगा कुछ न्यू कुछ अटके तेयार कर सकते हो यह देखो यहां पर मैं पास्ता मसाला डाल रही हूं आप चाहूं तो इसके जगह पर मैगी का मैजिक मसाला भी डाल सकते हो अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई और अगर मसाला चाहते हो तो आप वह भी या सांबर मसाला भी आड़ कर सकते हो तो बस डाल कर यहां मैंने उसे अच्छे से उबालाने तक पकाया है जब हमारी से यह थोड़ी सी सौफ्ट हो जाएंगी तो फिर इसे उतार लेंगे यह देखो त्यार हो गई है अभी यह थोड़ी चिप-चिपी दिख रही है पर जैसे यह थोड़ी कुल्डाउन होगी यह काफी खिली-खिली सी बन जाती है अब इसमें हम एड़ करेंगे फोड़ी सी कोरियांडर लिव्स यानि की धनिया का पत्ता और यह लिजे रेडी है हमारी यमी टेस्टी सी सूपर यमी नास्ता तेयार है यह भी मात्र एक कप में पूरे मागरम चाहे तो मैंने इसे ब्रेकफास्ट में बनाया था आप चाहो तो इवनिंग स्नैक्स में भी बना सकते हो कभी-कभी चोटी-मोटी भूख होती है ना बच्चे स्कूल से आये खेल कर आये और उन्हें अचानक से भूख लगाती है कुछ दो कुछ दो तो कुछ आप तयार कर सकते हो तो एक बार जोरू ट्राय करना और कमेंट करके बताना कि आपको यह कैसी लगी बिलीब मी इट्स सूपर यमी सूपर डिलिसियस चलो आपको मेरी बातों पर तो बिलीब है नहीं मैं अपनी बेटी से ही पूछ कर आपको बताती हूं है ना चलिए फ्यू ला कैसा बना है तो मुझे तो थमसप नहीं गया पर कैमरा देखकर थोड़ी साही हो गया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो मैं और मेरी बाते पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सेर सब्सक्राइब थाइंस पूर वाचिंग बाबाए बलती हो नेक्स्ट वीडियो में